है हाइगेन्स के सिद्धांत से तरंगों के अपवर्तन के नियमों की व्याख्या। कल आपको जो वीडियो बताया गया था, नहीं कि इसके पहले वाला वीडियो, उसमें आपको हाइगेन्स के सिद्धांत से तरंगों के परावर्तन के नियमों की व्याख्या बताई गई थी। तो आज इसमें हाइगेन्स के सिद्धांत से अपवर्तन के नियमों की व्याख्या बताई जाएगी। तो ध्यान दीजिए इसमें, पहले आप इसका फिगर ध्यान दीजिए, फिर आपको ये समझ में आ जाएगा। तो अब इसमें ध्यान दीजिए, यहाँ पर ये एक पृथक कार्यतल लिया गया है। पृथक कार्यतल जेड जेड डैश पृथक कार्यतल, यानी कि इसमें एक ओर का माध्यम विरल और दूसरे ओर का माध्यम जो होगा वो सघन होगा। तो ये दो माध्यमों को पृथक करता है, इसलिए इसको बोलते हैं पृथककारी तल। तो ये पृथक तल हो गया आपका जेड जेड डैश, इसके एक ओर का माध्यम विरल और दूसरे ओर का माध्यम हो जाएगा सघन। इस पृथक तल पर एक ये तरंगाग्र आपतित हो रहा है, तरंगाग्र है ए बी। तो जो तरंगाग्र आपतित हो रहा है इसका आपतन कोण है आई, यानी कि तरंगाग्र ए बी जो है वो आपतन कोण आई पर आपतित होता है। तो आपको कल बताया गया था हाइगेन्स के सिद्धांत पर कि तरंगाग्र पर जो स्थित कण होते हैं वो सभी नए तरंग स्रोत का कार्य करते हैं, और जब वो नए तरंग स्रोत का कार्य करते हैं तो उससे द्वितीयक तरंगिकाओं का उत्सर्जन होता है। तो उसी प्रकार यहाँ पर तरंगाग्र ए बी है, इस पर जो कण उपस्थित होंगे वो सभी कण नए तरंग स्रोत का कार्य करेंगे, और जब वो नए तरंग स्रोत का कार्य करेंगे तो उनसे द्वितीयक तरंगिकाओं का उत्सर्जन होगा। तो जब द्वितीयक तरंगिकाओं का उत्सर्जन होगा तो जितने समय में बी से उत्सर्जित तरंगिका बी डैश तक पहुंचेगी, उतने ही समय में ए से उत्सर्जित तरंगिका जो है वो ए डैश तक पहुंच जाएगी। अब बाकी यहाँ पर ध्यान दीजिए आप, तरंगाग्र जो है वो विरल से सघन में जा रहा है, तो जब कोई किरण विरल से सघन में जाती है तरंग तो वो अभिलंब की ओर झुक जाती है, इसलिए यहाँ पर ध्यान दीजिए ये तरंगाग्र जो है वो अभिलंब की ओर झुक गया है। तो यहाँ पर ये तरंगाग्र हो गया ए डैश बी डैश, तो ये अपवर्तित तरंगाग्र हो गया यहाँ पर। तो वही आप इसमें बता सकते हैं कि एक तरंगाग्र जो ए बी है वो पृथक कार्यतल जेड जेड डैश पर आपतन कोण आई पर आपतित होता है, और इस तरंगाग्र पर स्थित समस्त कण नए तरंग स्रोत का कार्य करते हैं, जिससे द्वितीयक तरंगिकाओं का उत्सर्जन होता है। और जितने समय में बी से उत्सर्जित द्वितीयक तरंगिका बी डैश तक पहुंचती है, ठीक उतने ही समय में ए से उत्सर्जित द्वितीयक तरंगिका ए डैश तक पहुंच जाती है। इस प्रकार ए डैश और बी डैश जो है वो अपवर्तित तरंगाग्र के रूप में प्राप्त हो जाते हैं, और इसका आपतन कोण है आई और अपवर्तन कोण जो है वो आर है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए वही लिखा गया, ये आपका अपवर्तन कोण हो जाएगा आर। तो यहाँ पर इस कोण का मान भी लिख दिया गया है आर, यहाँ पर ये भी कोण होगा आर हो जाएगा। तो वही इसमें अब लिखा जाएगा तो इसमें हो गया माना एक समतल तरंगाग्र ए बी किसी विरल एवं सघन माध्यम के पृथक्कारी तल जेड जेड डैश पर आपतन कोण आई पर आपतित हो रहा है। तरंगाग्र ए बी पर स्थित प्रत्येक कण नए तरंग स्रोत का कार्य करता है, अतः जिससे द्वितीयक तरंगिकाएं उत्सर्जित होती हैं। माना जितने समय में बी से चलने वाली द्वितीयक तरंगिकाएं बी डैश तक पहुंचती हैं, ठीक उतने ही समय में ए से चलने वाली द्वितीयक तरंगिकाएं ए डैश तक पहुंच जाती हैं। इस प्रकार ए डैश बी डैश अपवर्तित तरंगाग्र के रूप में प्राप्त होता है। माना इसका अपवर्तन कोण आर है। तो अब ध्यान दीजिए आप, तो अब यहाँ पर इस चित्र में ध्यान दीजिए, आपको दो त्रिभुज दिखाई दे रहे होंगे। एक त्रिभुज हो जाएगा आपका ए बी बी डैश, एक त्रिभुज ये हो जाएगा और दूसरा त्रिभुज हो जाएगा A A dash B dash. तो पहले आप पहला त्रिभुज लेंगे तो यहाँ पे लिखा जाएगा, और ये त्रिभुज जो है इसका कोण नब्बे अंश है, इसलिए समकोण त्रिभुज होगा। तो इसमें लिखा जाएगा यहाँ पे कि समकोण त्रिभुज, ये हो जाएगा समकोण त्रिभुज, यहाँ पर इसका नाम लिखेंगे ए बी बी डैश। तो ये तो इसमें हो जाएगा समकोण त्रिभुज ए बी बी डैश, ये त्रिभुज हो जाएगा। इसमें हम लोग ये कोण लेंगे यानी कि आई, तो यहाँ पे लिखेंगे साइन आई। अब साइन थीटा बराबर जो सूत्र होता है वो होता है लंब बटे कर्ण। समकोण त्रिभुज के अनुसार साइन थीटा बराबर जो होता है वो लंब बटे कर्ण। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर हम लोगों ने लिखा है साइन आई, तो ये कोण दिया गया है, तो कोण के सामने वाली भुजा जो होती है वो लंब होती है। ये याद रखना आप, समकोण त्रिभुज में जो कोण दिया गया उसके सामने की भुजा लंब, और जो नब्बे अंश कोण होता है उसके सामने की भुजा कर्ण होती है। तो यहाँ पर ये कोण लिया हम लोगों ने साइन आई, तो इसके सामने की भुजा हो जाएगी लंब, तो ये साइन थीटा बराबर होता है लंब बटे कर्ण, तो उसी अनुसार यहाँ पर हो जाएगा साइन आई बराबर लंब आपका लिखा जाएगा यहाँ पर बी बी डैश इतना हो जाएगा, और बटे में होता है कर्ण। तो यहाँ पर ये हो गया बी बी डैश, अब बटे में लिखना है कर्ण, तो ये नब्बे अंश के सामने वाली भुजा हो जाएगी कर्ण, तो यहाँ पे लिखा जाएगा ए बी डैश, ये इतना हो जाएगा। इसको मान लेंगे समीकरण नंबर एक। अब इसके बाद ये दूसरा त्रिभुज लिया जाएगा, तो यहाँ पर अब लिखेंगे समकोण त्रिभुज, यहाँ पर ये हो जाएगा A A dash B dash, तो यहाँ पर हो गया समकोण त्रिभुज A A dash B dash इतना हो जाएगा। इसमें आपको इस आर का मान निकालना है, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे फिर साइन are बराबर यहाँ पे लंब बटे कर्ण, तो इस कोण के सामने वाली भुजा हो जाएगी लंब, यानी कि यहाँ पे लंब में लिखेंगे ए ए डैश, ये हो जाएगा लंब, और फिर बट्टे में कर्ण, तो ये नब्बे अंश दिया गया, इसके सामने की भुजा हो जाएगी कर्ण, तो यहाँ पर कर्ण में लिखा जाएगा फिर ए बी डैश इतना हो जाएगा। इसको मान लेंगे समीकरण नंबर दो, तो ये हो जाएगा समीकरण नंबर दो। अब इसके बाद यहाँ पर हम लोग तो अब समीकरण एक को समीकरण दो से भाग करना है, तो यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं कि समीकरण एक को भाग करना है आपको समीकरण दो से, इसका मतलब समीकरण एक को समीकरण दो से भाग करना है। तो अब ध्यान दीजिए, तो भाग करते समय याद रखना है आपको एल एच एस को एल एच एस से भाग करना है और आर एच एस को आर एच एस से। तो अब ध्यान दीजिए, जब एल एच एस में भाग करेंगे तो ये हो जाएगा साइन आई बट्टे में आ जाएगा साइन are. तो वही यहाँ पे लिखा गया है साइन आई, यहाँ पर हो जाएगा साइन आई और बट्टे में आ जाएगा साइन are, इतना हो जाएगा। फिर बराबर, अब आर एच एस में ध्यान दीजिए, तो अब आर एच एस में लिखेंगे पहले बी बी डैश बट्टे ए बी डैश, तो यहाँ पर हो जाएगा बी बी डैश और बट्टे में हो जाएगा ए बी डैश, इतना हो जाएगा। और जब हम लोग समीकरण दो से भाग करेंगे तो भाग करने पर ये संख्या जो है वो गुणे में जाएगी इधर पलट के, क्योंकि वहां भी बट्टे में दिया गया था, तो बट्टे में भाग करेंगे तो वो संख्या ऊपर गुणे में आएगी। तो ध्यान दीजिए यहाँ पर, तो इसमें यहाँ पर दिया गया है ए ए डैश और बट्टे में लिखा गया है ए बी डैश। जब इस संख्या से इसको भाग करेंगे तो ये संख्या पलट के ऊपर गुणे में जाएगी और ये बन जाएगा ए बी डैश बट्टे ए ए डैश। तो वही यहाँ पे लिखा गया है ए बी डैश और बट्टे में हो जाएगा ए ए डैश, ये इतना हो जाएगा। तो अब यहाँ पर ए बी डैश से ये ए बी डैश कैंसिल हो जाएगा इससे, तो यहाँ पर बचेगा फिर साइन आई बट्टे साइन are बराबर यहाँ पर हो जाएगा बी बी डैश और बट्टे में हो जाएगा ए ए डैश, तो ये इतना आ जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पर ध्यान दीजिए, तो इस फिगर में भी आपको बताया गया था ये विरल माध्यम है और ये सघन माध्यम। तो विरल माध्यम में हम लोग चाल मान लेते हैं इसकी we one और सघन माध्यम में चाल मान लेते हैं we to, इतना मान लेते हैं। तो सूत्र होता है एक दूरी बराबर चाल गुणे समय, तो यहाँ तो वही यहाँ सूत्र हो गया दूरी बराबर चाल गुणे समय, तो ये सूत्र हो जाएगा। तो हम लोगों को ये दूरी ज्ञात करनी है बी बी डैश, तो जब बी बी डैश ज्ञात करेंगे तो ये दूरी ज्ञात करने के लिए सूत्र लगाएंगे चाल गुणे समय। तो अब ध्यान दीजिए, तो यहाँ पर बी बी डैश, तो यहाँ से यहाँ तक आने में उसकी चाल है we one, और समय के लिए आपको बताया गया था जितना समय बी से बी डैश तक जाने में लगेगा उतना ही समय ए से ए डैश तक, यानी कि दोनों के समय जो है वो समान होंगे, लेकिन चाल जो है वो अलग-अलग हो जाएगी क्योंकि दोनों के माध्यम अलग हैं। तो यहाँ जब लोग बी बी डैश ज्ञात करेंगे तो दूरी हो गई, दूरी बराबर होता है चाल गुणे समय, तो चाल हो जाएगी we one, समय मान लेते हैं टी, यानी कि बी बी डैश बराबर चाल गुणे समय के अनुसार हो जाएगा we one into T. और जब इधर की दूरी ज्ञात करेंगे यानी कि ए ए डैश, तो ये दूरी ज्ञात करने के लिए दूरी बराबर फिर चाल गुणे समय, तो चाल अब की बार हो जाएगी we to, लेकिन समय दोनों को उतना ही लगा है तो यहाँ पर भी टी लिखेंगे।
तो यहाँ पर चाल हो जाएगी v1 और समय हो जाएगा t, इतना हो गया। अब दूरी जब a a dash लिखेंगे तो इसकी चाल थी v2, लेकिन समय दोनों को समान लगा था, तो अब यहाँ पर इन दोनों के मान इसमें रखे जाएंगे। तो जब इसमें मान रखेंगे तो फिर ये हो जाएगा साइन आई बटे साइन are, इतना हो जाएगा। यहाँ पर बी, बी डैश इसका मान लिखेंगे तो यहाँ पर ये हो जाएगा we one T बटे में हो जाएगा we to T, ये इतना हो जाएगा। अब इसमें टी से टी कैंसिल हो जाएगा तो इसको हम लोग लिखेंगे फिर साइन आई बटे, यहाँ पर हो जाएगा साइन आई बटे साइन are बराबर हो जाएगा we one बटे we to. तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए आ गया we one बटे we to, यानी कि आप इसको अब लिख सकते हैं फिर कि साइन आई बटे साइन are बराबर कांस्टेंट। कांस्टेंट का मतलब होता है नियतांक, यानी कि we one बटे we to जो है यहाँ पर नियतांक हो जाएगा। तो ये आ गया फिर साइन आई बटे साइन are बराबर कांस्टेंट, और यही अपवर्तन का दूसरा नियम था। तो अपवर्तन के नियम में यही बताया गया था आपको कि जब प्रकाश की किरण कोई एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो पहले माध्यम में बने आपतन कोण की ज्या और दूसरे माध्यम में बने अपवर्तन कोण की ज्या का अनुपात एक नियतांक होता है। तो वही इसमें लिखा गया है कि यही अपवर्तन का दूसरा नियम है और इसे स्नेल का नियम भी कहते हैं। और यह भी स्पष्ट है कि आपतित किरण, अपवर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब तीनों एक ही तल में है, क्योंकि अभी आपको चित्र में दिखाया गया था कि वहां पर आपतित किरण और अपवर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब जो है वो तीनों एक ही तल में है। तो ध्यान दीजिए इस चीज के लिए आप, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये आपतित किरण और ये अपवर्तित किरण और आपतन बिंदु पर खींचा गया ये अभिलंब तीनों एक ही तल में है। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा।